जय हिंद दोस्तों, आप सभी का न्यू OXFORD EDUCATION में स्वागत है। चलिए आज bpsc शिक्षक भर्ती मे पूछे गए प्रश्न को सोल्व करते हैं। ये आपका पेपर हुआ था सत्ताईस छः उन्नीस सौ निन्यानवे, यानी आपका सत्ताईस छः उन्नीस सौ निन्यानवे में यह पेपर हुआ था। चलिए हम इसे सोल्व करते हैं। आप देख सकते हैं आपका प्राथमिक शिक्षक यानी प्राथमिक शिक्षक भर्ती में यह क्वेश्चन पूछा गया था, यानी वन टू फाइव के लिए। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे, तो ये थे आपका डब्ल्यू सी बनर्जी थे, इससे आप ध्यान रखिएगा। और एक चीज़ याद रखिए कि अट्ठाईस दिसंबर, अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना ए ओ ह्यूम ने किया था, ए ओ ह्यूम ने किया था, इसे आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट का क्वेश्चन का सेकेंड है, क्वेश्चन है कि बैरोमीटर व्यक्त होता है, तो बैरोमीटर से वायुमंडलीय दाब को मापते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्ड है, क्वेश्चन है कावेरी नदी प्रवाहित होती है, ये तो आपका बंगाल की खाड़ी में। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका फोर है, क्वेश्चन आपका फोर है कि विश्व पर्यावरण दिवस है, तो विश्व पर्यावरण दिवस आपका यानी पाँच जून को मनाते हैं, विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फाइव है, क्वेश्चन है कि नर्मदा बचाओ आंदोलन का नेतृत्व होता है, तो ये आपका यानी मेधा पाटेकर के द्वारा, यानी नर्मदा बचाओ अभियान यानी आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया था, तो मेधा पाटेकर के द्वारा शुरू किया गया था। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सिक्स है, क्वेश्चन है कि सर्वाधिक हल्का गैस है, तो ये आपका हाइड्रोजन हो जाएंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका सेवन है, क्वेश्चन सेवन है कि नोबेल पुरस्कार संस्थापक अल्फ्रेड नोबेल का जन्म हुआ था, इसका जन्म आपका स्वीडन में हुआ था। नेक्स्ट है क्वेश्चन एट है, क्वेश्चन है कि रोजगार समाचार पत्र प्रकाशित होता है, ये आपका नई दिल्ली से होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नाइन है, क्वेश्चन है कि खालसा पंथ की तीन सौवीं वर्षगांठ मनाई गई थी, ये आपका मनाई गई उन्नीस सौ निन्यानवे में, यानी खालसा पंथ की तीन सौवीं वर्षगांठ मनाई गई थी उन्नीस सौ निन्यानवे में। एक चीज याद रखिएगा कि खालसा पंथ के स्थापना यानी गुरु गोविंद सिंह ने किया था, यानी सिख के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना किया था। यह क्या था आपका तेरह अप्रैल सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी को, तेरह अप्रैल सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी को खालसा पंथ की स्थापना किया था। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका टेन है, क्वेश्चन आपका टेन है, क्वेश्चन है कि सिख के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह पुत्र थे, यानी सिख के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह किसके पुत्र थे, तो ये थे आपका गुरु तेग बहादुर के, गुरु तेग बहादुर के पुत्र थे गुरु गोविंद सिंह। एक चीज याद रखिएगा कि गुरु तेग बहादुर को फांसी की सजा दिया था औरंगजेब ने, गुरु तेग बहादुर को फांसी की सजा दिया था औरंगजेब ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन इलेवन है, क्वेश्चन है ग्यारह अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे को भारत ने किस प्रक्षेपास्त्र का परीक्षण किया, वह था, तो वह था आपका अग्नि टू। ये आपका हालांकि ये उन्नीस सौ निन्यानवे जब पेपर हुआ था उस समय का आपका करेंट अफेयर का प्रश्न है। नेक्स्ट का क्वेश्चन ट्वेल्व है, क्वेश्चन है उन्नीस सौ निन्यानवे का विश्व कप क्रिकेट खेला गया था, तो उन्नीस सौ का वर्ल्ड कप इंग्लैंड में हुआ था, तो ये भी आपका उस समय का करेंट अफेयर का प्रश्न है। अभी आप फिलहाल में याद रखिए जो आपका दो हज़ार तेईस में वर्ल्ड कप होने वाला है, दो हज़ार तेईस में वर्ल्ड कप होने वाला है, वो आपका होगा भारत में। दो हज़ार तेईस में आपका वर्ल्ड कप होगा भारत में, इसे आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन तेरह है। क्वेश्चन है आदि मानव ने सर्वप्रथम सीखा तो आग जलाना सीखा। नेक्स्ट का क्वेश्चन का चौदह है। क्वेश्चन है सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पूजा करते थे तो पशुपति की पूजा करते थे। नेक्स्ट का क्वेश्चन पंद्रह है। क्वेश्चन का है कि मानव द्वारा सर्वप्रथम उपजाए गए अनाज कौन थे, तो ये था आपका गेहूं और जौ, आपका ऑप्शन फोर होगा। नेक्स्ट का क्वेश्चन सोलह है। क्वेश्चन है कि म्यांमार का नया नाम है, यहाँ आपका थोड़ा सा मिस्टेक है, म्यांमार का नया नाम नहीं होगा, बर्मा का नया नाम म्यांमार है। यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा उल्टा पूछ दिया गया, थोड़ा सा मिस्टेक है। क्वेश्चन यह होना चाहिए कि बर्मा का नया नाम क्या है, तो यह है म्यांमार, तो लेकिन थोड़ा सा मिस्टेक है, कोई बात नहीं, आप याद रखिएगा कि बर्मा का नया नाम क्या है, तो ये आपका म्यांमार है। नेक्स्ट का क्वेश्चन आपका सत्रह है। क्वेश्चन है कि भारत में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के आधार पर पहला आम चुनाव हुआ था, तो पहला आम चुनाव उन्नीस सौ बावन में हुआ था, इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट का क्वेश्चन अठारह है। क्वेश्चन है ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी आपका कैनबरा है, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है। नेक्स्ट का क्वेश्चन उन्नीस है। क्वेश्चन उन्नीस है। क्वेश्चन है कि बिहार घिरा है, तो आपका बिहार तीन राज्यों से घिरा है, किस किस तरह से याद रखिएगा आपका बिहार पश्चिम बंगाल से घिरा हुआ है और आपका झारखंड से घिरा हुआ है और उत्तर प्रदेश से घिरा हुआ है, तो तीन राज्यों से घिरा है और आपका एक देश से घिरा है नेपाल से, यानी बिहार तीन राज्य और एक देश से सीमा लगाती है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका ट्वेंटी है। क्वेश्चन है भारी मशीन निर्माण प्लांट अवस्थित है, ये आपका पहले था रांची में। ये क्वेश्चन था आपका, यानी जब आपका यानी झारखंड बिहार में शामिल थे उसी समय का प्रश्न है, तो इसे आप छोड़ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी वन है। क्वेश्चन है कि लाइफ डिवाइन लिखी गई अरविंद घोष के द्वारा, अरविंद घोष के द्वारा लाइफ डिवाइन लिखी गई है। नेक्स्ट का क्वेश्चन ट्वेंटी टू है। क्वेश्चन है कि डेल्टा डाल्टनगंज, डाल्टनगंज जिला मुख्यालय है, ये था आपका पलामू का। तो आपका देखिए ये क्वेश्चन आपका यानी जब आपका झारखंड बिहार में शामिल थे उसी समय का प्रश्न है, या अभी आपका ये वर्तमान में कहाँ पर है, तो झारखंड में है। तो इस क्वेश्चन को आप छोड़ दीजिए, ऐसा क्वेश्चन आपसे अभी नहीं पूछा जाएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री है। क्वेश्चन है जमशेदपुर जिस नदी तट पर अवस्थित है वह नदी है। तो देखिए आपका ये भी उस समय यानी झारखंड जब शामिल थे बिहार में तब प्रश्न पूछा गया। हालांकि यह क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ये अलग बात है कि झारखंड अभी बिहार से अलग हो गया, लेकिन यह क्वेश्चन आपसे बन सकता है कि जमशेदपुर किस नदी के तट पर अवस्थित है, तो ये आपका स्वर्ण रेखा नदी के तट पर अवस्थित है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी फोर है। क्वेश्चन आपका है कि रासायनिक खाद्य कारखाने अवस्थित है, तो ये आपका है बरौनी और सिंदरी में। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव है। क्वेश्चन है कि फुटबॉल गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है, तो ये आठ गज होती है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स है। क्वेश्चन है गल्फ स्ट्रीम है, तो गल्फ स्ट्रीम एक महासागरीय धारा है, एक महासागरीय धारा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन है। क्वेश्चन है कि भारत का प्रमाणिक समय उस स्थान का स्थानीय मान है जो स्थित है, जो आपका इलाहाबाद के समीप स्थित है। इलाहाबाद के समीप आपका यानी मिर्जापुर से होकर गुजरती है भारत का मानक समय रेखा। भारत की मानक समय रेखा आपका यानी साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर है, साढ़े बिरासी डिग्री पूर्वी देशांतर है आपका भारत की मानक समय रेखा जो आपका इलाहाबाद के मिर्जापुर से गुजरती है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका ट्वेंटी एट है। क्वेश्चन है कि जिस ग्रह का उपग्रह नहीं है वह है, तो याद रखिए आपका बुध और शुक्र ग्रह के पास, बुध और शुक्र ग्रह के पास कोई भी उपग्रह नहीं है। बुध और शुक्र ग्रह के पास कोई भी उपग्रह नहीं है, इससे आप ध्यान रखिएगा। इसका आंसर क्या होगा, फोर होगा। तो बुध और शुक्र के पास कोई भी उपग्रह नहीं है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन है। क्वेश्चन है कि गारो जनजाति है, तो गारो जनजाति आपका मेघालय की है। गारो खासी जंतिया, गारो खासी जंतिया ये आपका मेघालय की जनजाति है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका थर्टी है। क्वेश्चन है चकमा शरणार्थी है, ये आपका बांग्लादेश से है, यानी चकमा शरणार्थी बांग्लादेश से है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन थर्टी वन है। क्वेश्चन है कि भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या है, तो अभी आप याद रखिए वर्तमान में आपका कितने केंद्र शासित प्रदेश है, तो आपका वर्तमान में भारत में आठ केंद्र शासित प्रदेश है, तो इसी को आप याद रखिए। और आपका अट्ठाईस राज्य है, तो अभी आपका वर्तमान में भारत में अट्ठाईस राज्य है और आपका आठ केंद्र शासित प्रदेश है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन थर्टी टू है। क्वेश्चन आपका थर्टी टू है। क्वेश्चन है कि जो नदी डेल्टा नहीं बनाती है वह है, तो वह आपका ताप्ती नदी है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन थर्टी थ्री है। क्वेश्चन है कि चने जिस कारण से, चने में जिस कारण से जाड़े में वर्षा होती है वह है, तो याद देखिए आपका चेन्नई यानी तमिलनाडु में यानी लौटती हुई मानसून के कारण ठंडा में बारिश होता है, यानी ठंडा में वर्षा होता है, तो आपका हो जाएगा इसमें देखिए कहीं भी नहीं है, लौटते हुए मानसून कहीं भी किसी भी ऑप्शन में नहीं है, तो इसका यानी क्वेश्चन का ऑप्शन ही आपका क्या है, गलत है। इसका आंसर क्या होना चाहिए, लौटते हुए मानसून। तो याद देखिए आपका चेन्नई में ये जाड़े के मौसम में वर्षा होती है किस कारण से, तो लौटती हुई मानसून के कारण से होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी फोर है। क्वेश्चन आपका है कि अधिकांश भारतीय वन है, तो ये आपका पतझड़ वन है, इसे आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका थर्टी फाइव है। क्वेश्चन है कि बिहार में जिलों की संख्या है, तो अभी आपको याद रखिए वर्तमान में आपका अभी बिहार में अड़तीस जिला है, अभी का अभी आपका वर्तमान में बिहार में अड़तीस जिला है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन थर्टी सिक्स है। क्वेश्चन है कि विश्व में महादेश की संख्या है, तो विश्व में सात महादेश है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन थर्टी सेवन है। क्वेश्चन है कि भारत में कपास उत्पादन में अग्रणी राज्य है, अभी आपका वर्तमान में भारत में कपास के उत्पादन सबसे अधिक गुजरात में होता है।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन थर्टी एट है। क्वेश्चन है कि भारत में गेहूं उत्पादन में जो अग्रणी राज्य है वह है। तो अभी आप वर्तमान में याद रखिए, वर्तमान में आपका भारत में सबसे अधिक गेहूं का उत्पादन उत्तर प्रदेश में होता है। ये अभी आपका गेहूं का उत्पादन उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक होता है और चावल का उत्पादन पश्चिम बंगाल में सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन थर्टी नाइन है। क्वेश्चन है कि भारत की सर्वाधिक लंबी नदी है, ये आपका गंगा नदी। भारत की सबसे लंबी नदी गंगा नदी है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन चालीस है। क्वेश्चन है कि कुल कीमत के हिसाब से, ये देखिए आपका ये भी क्वेश्चन आपका जब आपका झारखंड बिहार में शामिल थे उस समय का प्रश्न है, इसे आप छोड़ सकते हैं। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपका है फोर्टी वन। क्वेश्चन आपका फोर्टी वन है। क्वेश्चन है इनमें से कौन सी जनजाति बिहार की है? तो बिरहोर, ये आपका जनजाति बिहार की है। नेक्स्ट का क्वेश्चन फोर्टी टू है। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी रबी फसल नहीं है? कौन सी रबी फसल नहीं है? तो आपको हो जाएगा मूंगफली। मूंगफली एक खरीफ फसल है, रबी फसल नहीं है। मूंगफली एक खरीफ फसल है। नेक्स्ट का क्वेश्चन फोर्टी थ्री है। क्वेश्चन है कि राज्यसभा में राज्यसभा में चुने जाने के लिए न्यूनतम उम्र क्या है? तो राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए आपका न्यूनतम आयु आपका तीस वर्ष होना चाहिए। राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु आपका तीस वर्ष होना चाहिए, जबकि लोकसभा के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु पच्चीस वर्ष चाहिए। इसे आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फोर्टी फोर है। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसे रिएक्टर स्केल में मापा जाता है? तो भूकंप की तीव्रता को रिएक्टर स्केल में मापा जाता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फोर्टी फाइव है। क्वेश्चन है कि समुद्र सतह के ऊपर फैले हुए ऐसन वर्ग के कुल पिंड का कितना अंश दिखता है? तो दसवां अंश दिखता है। आपका ऑप्शन फोर होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका फोर्टी सिक्स है। क्वेश्चन आपका फोर्टी सिक्स है। क्वेश्चन आपका एक सेकेंड, क्वेश्चन फोर्टी सिक्स है कि त्रिपिटक धार्मिक ग्रंथ है। तो ये आपका बौद्ध बौद्ध धर्म का, सॉरी बौद्ध का ये धार्मिक ग्रंथ है त्रिपिटक। त्रिपिटक में आपका सूत्र पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक शामिल है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका फोर्टी सेवन है। क्वेश्चन है an actor's journey, an actor's journey एक आत्मकथा है, तो यह आपका सईद जफारी, सॉरी सईद जफारी की। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी एट है। क्वेश्चन है फरवरी उन्नीस सौ निन्यानवे में पांचवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन हुआ था। ये होता आपका इम्फाल में। कहाँ होता? इम्फाल में हुआ था। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर्टी नाइन है। क्वेश्चन है कि विभिन्न राजनीतिक दलों की स्वीकृति राष्ट्रीय पार्टी अथवा प्रादेशिक पार्टी के रूप में कौन प्रदान करता है? तो ये करता है आपका चुनाव आयोग। चुनाव आयोग का उल्लेख अनुच्छेद तीन सौ चौबीस में किया गया है। चुनाव आयोग का उल्लेख अनुच्छेद तीन सौ चौबीस में किया है, इससे आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपका है क्वेश्चन आपका फिफ्टी है। क्वेश्चन आपका फिफ्टी है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुआ था, यह तो आपका उन्नीस सौ पैंतालीस में। उन्नीस सौ पैंतालीस में संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुआ था। यह देखिएगा आपका चौबीस अक्टूबर, चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुआ था, इसे आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका है फिफ्टी वन है।
क्वेश्चन 51 है। क्वेश्चन है कि दूध में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता है? तो दूध में आपका विटामिन सी नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 52 है। क्वेश्चन आपका है कि मनुष्य में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं? तो मनुष्य में आपका तेईस जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं। तो तेईस जोड़ी यानी आपका छियालीस गुणसूत्र पाए जाते हैं, ऑप्शन टू होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका है फिफ्टी थ्री है। कह कौन सा वर्म यानी कृमि सबसे लंबा है? आपका ऑप्शन टू होगा टेप वर्म। नेक्स्ट है क्वेश्चन फिफ्टी फोर है। क्वेश्चन है कि आलू का कौन सा भाग खाया जाता है? तो आलू का तना वाला भाग खाया जाता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फिफ्टी फाइव है। क्वेश्चन है कि आंख के किस भाग पर प्रतिबिंब बनता है? तो आंख के रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फिफ्टी सिक्स है। क्वेश्चन है कि शीतल पेय बनाने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग की जाती है? तो कार्बन डाइऑक्साइड की प्रयोग की जाती है, यानी सी ओ टू की प्रयोग की जाती है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फिफ्टी सेवन है। क्वेश्चन है कि प्राणियों के लिए, प्राणियों के लिए कौन सी गैस आवश्यक है? तो आपका हो जाएगा ओ टू यानी ऑक्सीजन। प्राणियों के लिए ऑक्सीजन गैस आवश्यक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फिफ्टी एट है। क्वेश्चन है कि जो ग्रंथियाँ, जो ग्रंथियाँ हार्मोन्स सिक्रेट करती है वह है, जो ग्रंथियाँ हार्मोन सिक्रेट्स करती है वह है, आपका ऑप्शन टू हो जाएगा, यानी ऑप्शन टू हो जाएगा, यानी एंड्राकाइन, एंड्राकाइन यानी अंतःस्रावी ग्रंथियाँ, अंतःस्रावी ग्रंथियाँ। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फिफ्टी नाइन है। क्वेश्चन है इनमें से कौन सा प्राकृतिक रेशा है? तो प्राकृतिक रेशा जगह ऊन, ऊन एक प्राकृतिक रेशा है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सिक्सटी है। क्वेश्चन है कि विटामिन डी का सबसे सॉरी विटामिन डी सबसे अधिक कहाँ से मिलता है? तो आपका जो है सूर्य की रोशनी से, सूर्य की रोशनी से आपका विटामिन डी सबसे अधिक मिलता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका सिक्सटी वन है। क्वेश्चन है कि कौन से प्राणियों में बाह्य कान पाया जाता है? तो स्तनधारियों में बाह्य कान पाया जाता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सिक्सटी टू है। क्वेश्चन है कि कौन सा तत्व पौधे के विकास के लिए आवश्यक है? कौन सा तत्व पोषक सॉरी अनावश्यक है, सॉरी क्वेश्चन क्या अनावश्यक है यानी आवश्यक नहीं है। क्वेश्चन ये है कि कौन सा तत्व पौधे के विकास के लिए अनावश्यक है यानी आवश्यक नहीं है, आवश्यक नहीं है। आपका ऑप्शन टू होगा ओ टू ऑक्सीजन, यानी पौधे के विकास के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका सिक्सटी थ्री है। क्वेश्चन सिक्सटी थ्री है कि बल की एसआई मात्रक क्या है? तो बल की एसआई मात्रक का क्या होते हैं? न्यूटन होते हैं। बल की एसआई मात्रक क्या होते हैं? न्यूटन होते हैं। आपका किसी भी ऑप्शन में नहीं है, न्यूटन आपका किसी भी ऑप्शन में नहीं है, यानी इसका ऑप्शन ही क्या दिया है? गलत दिया है, इसका ऑप्शन ही गलत दिया है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सिक्सटी फोर है। क्वेश्चन है कि भारत में न्यूक्लियर रिएक्टर कहाँ अवस्थित है? तो कलपक्कम, कलपक्कम आपका ये तमिलनाडु में स्थित है, इसे ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सिक्सटी फाइव है। क्वेश्चन है कि सूर्य के प्रकाश का कितना प्रतिशत पौधे प्रयोग करते हैं? तो लगभग आठ से दस परसेंट भाग का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सिक्सटी सिक्स है। क्वेश्चन है कि स्पेक्ट्रम के सात रंगों में से सबसे अधिक वेवलेंथ किसका होता है? तो आपको एक चीज़ हम बताए थे आपको कि जब हम प्रिज्म से किसी श्वेत प्रकाश को गुजारते हैं, यहाँ से अपवर्तन के बाद वो सात विभिन्न रक्तों में क्या होते हैं, रंगों में विभक्त हो जाते हैं, सात विभिन्न रंगों में विभक्त हो जाते हैं। तो ये आपका देखिए सबसे नीचा होता है आपका बैगनी, सबसे ऊपर होता है आपका रेड। देखिए आपका जिसका विचलन यानी मुड़ना जो सबसे अधिक मुड़ा है यानी जिसका विचलन सबसे अधिक है उसका तरंगदैर्घ्य यानी वेवलेंथ सबसे कम होता है, और जिसका विचलन यानी सबसे कम होता है उसका तरंगदैर्घ्य सबसे अधिक होता है। तो आपको पता होगा इसमें देख सकते हैं कि रेड का विचलन क्या है, सबसे कम है। तो रेड का विचलन सबसे कम है यानी रेड का तरंगदैर्घ्य क्या होगा, सबसे अधिक होगा। तो रेड का तरंगदैर्घ्य सबसे अधिक होगा, इससे ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सिक्सटी सेवन है। क्वेश्चन है कि न्यूक्लियर फ्यूजन से कौन सी किरणें नहीं निकलती है? तो अल्फा किरणें निकलती है, बीटा निकलती है, गामा निकलती है, लेकिन इंफ्रारेड किरणें नहीं निकलती है। ऑप्शन थ्री होगा। नेक्स्ट होगा क्वेश्चन सिक्सटी एट है। क्वेश्चन सिक्सटी एट है कि कौन सा विटामिन पानी में घुलनशील है? तो याद रखिए आपका पानी में घुलनशील है विटामिन बी और सी। विटामिन बी और सी आपका पानी में घुलनशील है, बाकी आपका विटामिन ए, डी, ई, के ये आपका वसा में घुलनशील होता है। तो याद रखिएगा होगा, याद रखिएगा आपका कि विटामिन बी और सी आपका जल में घुलनशील होता है यानी पानी में घुलनशील होता है, और आपका विटामिन ए, डी, ई के वसा में घुलनशील होता है। तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर आपका थ्री और फोर दोनों होगा, क्योंकि होगा विटामिन बी और सी दोनों जल में घुलनशील होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्सटी नाइन है। क्वेश्चन है कि विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो ये होता है आपका रतौंधी। विटामिन ए की कमी से रतौंधी बीमारी होता है यानी रोग होता है, इससे ध्यान रखिएगा। और आपका विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेक्टिनॉल। विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेक्टिनॉल। नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवेंटी है। क्वेश्चन है कि कौन सा बायोटिक फैक्टर रखे हुए भोजन को खराब करता है? तो ये होगा आपका मैक्रो ऑर्गेनिज्म। नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवेंटी वन है। क्वेश्चन है कि जहरीले पदार्थ को कहा जाता है, जहरीले पदार्थ को टॉक्सिन कहा जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवेंटी टू है। आप देख सकते हैं आपका ये क्वेश्चन आपका उस समय का करेंट अफेयर का प्रश्न है। इस क्वेश्चन छोड़ दीजिए, आगे बढ़िए। क्वेश्चन आपका है सेवेंटी थ्री है। क्वेश्चन है कि बी सी जी का टीका का प्रयोग किया जाता है, आपका टीबी के रोकथाम के लिए बी सी जी का टीका का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सेवेंटी फोर है। क्वेश्चन सेवेंटी फोर है। क्वेश्चन है कि एड्स की बीमारी फैलती है, तो एच आई वी वायरस के कारण एड्स की बीमारी फैलती है, यानी आपका ऑप्शन टू होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सेवेंटी फाइव है। क्वेश्चन है कि निम्न में से किस ग्रह के सर्वाधिक उपग्रह है? तो अभी आप याद रखिए, अभी आपका वर्तमान में सबसे अधिक उपग्रह आपका शनि ग्रह के पास है। अभी आपका वर्तमान में सबसे अधिक उपग्रह शनि ग्रह के पास है, इसे आप ध्यान रखिएगा। इसका आंसर होगा शनि ग्रह।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सेवेंटी सिक्स है। क्वेश्चन है कि कौन सा ग्रह पृथ्वी के सबसे नज़दीक है? तो पृथ्वी के सबसे नज़दीक आपका यानी सबसे नज़दीक शुक्र ग्रह है। पृथ्वी के सबसे नज़दीक ग्रह आपका शुक्र ग्रह है, इसलिए आपका शुक्र ग्रह सबसे गर्म होती है। तो आपका देखिए किसी भी ऑप्शन में नहीं है, यानी इसका भी ऑप्शन क्या है तो गलत दिया है, इसका भी ऑप्शन आपका गलत दिया है। या देखिएगा आपका पृथ्वी के सबसे नज़दीक का ग्रह आपका शुक्र ग्रह है, इसे आप ध्यान रखिएगा। और शुक्र ग्रह का पृथ्वी का जुड़वा बहन भी कहा जाता है, शुक्र ग्रह को पृथ्वी का जुड़वा बहन भी कहा, कहा जाता है, इसे आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सेवेंटी सेवन है। क्वेश्चन है कि सौरमंडल की आकृति कैसी है? तो आपका हो जाएगा अंडाकार। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन सेवेंटी एट है। क्वेश्चन है कि असरदार उपचार नहीं है कैंसर का। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका सेवेंटी नाइन है। क्वेश्चन है कि धरती का गर्भ है, ये आपका ठोस है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन एट्टी है। क्वेश्चन है कि वातावरण में सबसे अधिक कौन सी गैस, सॉरी वातावरण में सबसे अधिक कौन सी गैस है? तो ये आपका नाइट्रोजन। नाइट्रोजन आपका यानी वायुमंडल में आपका सेवेंटी एट परसेंट पाई जाती है। नेक्स्ट होगा क्वेश्चन एट्टी वन है। क्वेश्चन है कि पहला उपग्रह कब छोड़ा गया? पहला उपग्रह कब छोड़ा गया? तो उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में रूस के द्वारा छोड़ा गया था। ध्यान से क्वेश्चन पढ़िए, क्वेश्चन ये नहीं है आपका कि भारत के द्वारा, क्वेश्चन ये कह रहा है कि पहला उपग्रह कब छोड़ा गया था, यानी विश्व की बात कर रहा है, किसी भी देश की बात कर रहा है, तो पहला उपग्रह आपका रूस के द्वारा उन्नीस सौ सत्तावन में छोड़ा गया था, इसे आप ध्यान रखिएगा। और आपका भारत के द्वारा 1975 में आर्यभट्ट को छोड़ा गया था, याद रखिएगा। यानी भारत का पहला, पहला यानी उपग्रह कब लॉन्च हुआ था? 1975 में। वही बात किया जाए कि विश्व का पहला उपग्रह कब लॉन्च होगा, तो हुआ था उन्नीस सौ सत्तावन में रूस के द्वारा किया गया था, इसे आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन 82 है। क्वेश्चन है कि लौ एक्स प्रकृति में किस अवस्था में पाए जाते हैं? लौ एक्स प्रकृति में किस अवस्था में पाए जाते हैं? तो आपको जो ऑक्साइड के रूप में, किस रूप में? तो लौह ऑक्साइड के रूप में पाए जाते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन 83 है। क्वेश्चन आपका 83 है कि जीवन के लिए सबसे विषैली गैस कौन सी है? तो ये आपका सीओ यानी carbon monoxide gas, carbon monoxide gas आपका सबसे विषैली गैस है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 84 है। क्वेश्चन है अंतरिक्ष में जाने वाले पहला व्यक्ति कौन था? ये था आपका यूरी गागरिन। यूरी गागरिन आपका ये रूसी, याद रखिएगा, रूसी अंतरिक्ष यात्री थे जो उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में अंतरिक्ष गए थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन 85 है। क्वेश्चन है कि कौन सा पदार्थ पोषक नहीं है? तो हार्मोन आपका ये पोषक नहीं है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका 86 है। क्वेश्चन 86 है। क्वेश्चन है कि किस फसल से, किस फसल से मिट्टी के नाइट्रोजन में वृद्धि होती है? तो मटर की फसल से आपका मिट्टी में नाइट्रोजन की वृद्धि होती है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन 87 है। क्वेश्चन है कि खाना पकाने वाले सोडे का नाम क्या है? सॉरी, सोडे का रासायनिक नाम क्या है? तो ये आपका सोडियम बाइकार्बोनेट। सोडियम बाइकार्बोनेट को खाने वाले सोडा के नाम से जाने जाते हैं। इसका सूत्र होता है N A H C O three, N A H C O three, इसे हम खाने वाले सोडा भी कहते हैं।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आपका 88 है। क्वेश्चन है कि रबर को कड़ा करने के लिए किस पदार्थ को मिलाया जाता है? तो सल्फर को मिलाया जाता है, इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन 89 है। क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा जैविक वातावरण का भाग नहीं है? तो हवा या आपका ये जैविक वातावरण का भाग नहीं है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन 90 है। क्वेश्चन है कि किस धातु से, किस धातु से अधिकतम विष फैलता है? तो हो जाएगा आपका यानी लेड, लेड से आपका सबसे अधिक विष फैलते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन 91 है। क्वेश्चन है कि रेडिएशन, रेडिएशन प्रदूषण में कौन सा रोग होता है? कौन सा रोग होता है? तो चमड़े का कैंसर होता है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन 92 है। क्वेश्चन आपका 92 है, ये भी क्वेश्चन आपका उस समय का करेंट अफेयर का प्रश्न है, इसका आंसर हालांकि 3 होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन 93 है। क्वेश्चन है भारत, भारत अंतरिक्ष युग में कब शामिल हुआ? भारत अंतरिक्ष युग में कब शामिल हुआ? तो 1975 में भारत का पहला उपग्रह यानी आर्यभट्ट को लॉन्च किया गया था 1975 में, यानी आपका ऑप्शन 2 हो जाएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन 94 है। क्वेश्चन है कि समुद्र के पानी में सबसे अधिक लवण कौन सा है? आपका ऑप्शन 1 होगा सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन 95 है। क्वेश्चन है कि ओजोन परत कौन सी किरणें को समा लेती है? तो ओजोन परत पराबैंगनी किरणें को समा लेती है। याद रखिएगा आपका ओजोन परत समताप मंडल में पाए जाते हैं, ओजोन परत समताप मंडल में पाए जाते हैं। आपका इसमें किसी भी ऑप्शन में आपका पराबैंगनी किरण नहीं है, यानी इसका भी ऑप्शन आपका क्या है, गलत दिया हुआ है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 96 है। क्वेश्चन है कि धरती के कौन से भाग भूचाल के लिए उत्तरदायी है? ये आपका है लिथोस्फीयर, ऑप्शन 1 होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन 97 है। क्वेश्चन है कि कौन सी गैस सबसे अधिक ग्रीन हाउस गैस का असर दिखाती है? तो आपका कार्बन डाइऑक्साइड होगा, यानी कार्बन डाइऑक्साइड आपका सबसे अधिक ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट दर्शाती है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन 98 है। क्वेश्चन है कि कौन सी धातु तरल अवस्था में पाई जाती है? तो आपका पारा एक ऐसे धातु है जो आपका तरल अवस्था में पाई जाती है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन 99 है। क्वेश्चन है कि किस धातु को नोबेल धातु भी कहते हैं? तो सोना को नोबेल धातु भी कहते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन 100 है। क्वेश्चन है कि कौन सी धातु हाइड्रोजन से अधिक संवेदनशील है? ये आपका सोडियम है, यानी सोडियम हाइड्रोजन से भी अधिक संवेदनशील है। तो ये था आपका यानी bpsc शिक्षक भर्ती में पूछे गए प्रश्न, यानी आपका यह पेपर आपका हुआ था 1999 में, ये आपका पेपर हुआ था 1999 में, यानी आपका ये सेट नंबर 11 था, यानी आपको 11 सेट आपको हम करवा दिए हैं, यानी आपका मात्र एक सेट इसमें रह गया है, यानी 12वां सेट आपका रह गया है। इसके बाद आपका ये क्वेश्चन बैंक का सभी यानी आपका सेट सोल्व हो जाएगा, यानी कंप्लीट हो जाएगा। तो कल आपको हम इसका कंप्लीट करवा देंगे। तो आप लोग क्या कीजिएगा, इस सभी सेट को एक बार जरूर देखिए। एग्जाम से पहले आप सभी सेट को एक बार जरूर देखिए, आपके एग्जाम में बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आपका इससे डायरेक्ट हो सकता है क्वेश्चन भी आ जाए, इसलिए कहते हैं इसको एक बार जरूर देखिएगा। तो आज के लिए इतना ही, thank you, धन्यवाद, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।
यदि आप चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए, जिससे आपको इस वीडियो का अधिक से अधिक स्टूडेंट लाभ उठा सके।